नमस्कार सर, एक और नई वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं एक और बने बनाए मकान की जानकारी, जो कि आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक देखते रहना, इसी में आपको मैंने मालिक का मोबाइल नंबर भी दे दिया है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप घर बैठे इस मालिक से भी संपर्क कर सकते हैं। तो ये मकान आपको बहुत ही कम कीमत में मिलने वाला है और हम आपको इसका रीज़न भी बताएंगे कि ये कम कीमत में आपको क्यों मिलने वाला है, इसमें क्या रीज़न है, ये सारी बातें आपको हम इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो वीडियो के नीचे आपको दिख रहे लाल बटन से जाकर सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको मिलते रहें इसी प्रकार के सस्ते से सस्ते बने हुए मकानों की जानकारी। अगर आप भी हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से अपनी ज़मीन या फिर अपने मकान को बेचना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे आपको एक कमेंट बॉक्स मिल जाता है, इसमें मुझसे कमेंट करके आप बता सकते हैं कहाँ पे अपन अपना मकान बेचना चाहते हैं, किस कीमत में बेचना चाहते हैं, उसका लोकेशन क्या होना चाहिए, उसका प्राइस क्या होना चाहिए, ये सारा कुछ आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं, जो कि अगली वीडियो होगी, हो सकता है आपके लोकेशन के पास की आ जाए। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लीजिए। ज़्यादा जानकारी आपको सब्सक्राइब करने वालों को, जो दर्शक होते हैं उनको ज़्यादा जानकारी मिलती है, इसलिए मैं आपको बता देते हैं इस मकान के बारे में जो कि आपको मकान दिखाया जा रहा है। चलिए हम आपको पूरी जानकारी इसकी दे देते हैं, बाद में इसकी पूरी जानकारी देंगे। तो जो आपको सामने दिखाया जा रहा है ये आपको सामने में देखने में ऐसा लगेगा और ये दो मंजिल मकान है और इसके जेट साइड से आपको सोलर पैनल भी लगे हुए हैं, जो को लाइट की कोई भी आपको दिक्कत नहीं होने वाली है। ये आपको डाइनिंग एरिया मिल जाता है, जो कि आपको इसमें टाइल्स भी लगाए गए हैं। ये आपको मिल जाता है किचन, जहाँ किचन और उसके पास में एक आपको बेडरूम भी मिलेगा और यहाँ पे आपको मिल जाता है एक प्यारा सा बेडरूम। ये चार बेडरूम वाला मकान है और ये बहुत ही कम कीमत में आपको मिल जाता है। ये आपको मिल जाती है लैट्रिन और यहाँ पे आपको मिल जाता है मुंह धोने वाला सारा कुछ सामान यहाँ पर आपको मिल जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पीछे का वॉलपेपर लगा और ये आपको छत की डिज़ाइन दिखाई जा रही है, जो कि छत की डिज़ाइन काफ़ी अच्छी डिज़ाइन किया गया है। यहाँ पे आपको मिल जाता है एक नीचे का टाइल्स और वॉलपेपर इसके बगल में लगा हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको मिल जाता है एक प्यारा सा विंडो, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको फिलिप्स वाली लैट्रिन मिल जाती है, जो कि बहुत ही अच्छी है। इसमें आप नहाने का सारा कुछ मिल जाता है इसी मकान में आपको। और यहाँ पे आपको मिल जाता है एक और बेडरूम, जो कि आपको इसमें चार बेडरूम टोटल दिए गए हैं।
और मैं आपको जानकारी जीने की भी दे देता हूँ। यहाँ से आपको मिल जाते हैं जीने। जीने काफ़ी बहुत ही अच्छे हैं और चाइनीज़ जीना है और उसके जस्ट साइड से आपको मिल जाता है एक बालकनी। बालकनी के जस्ट साइड से आपको एक कमरा भी मिलेगा, जो कि कमरा काफ़ी बहुत ही अच्छा है। तो तो इसी प्रकार ये मकान शिफ्ट किया गया है, जो कि बहुत ही देखने में अच्छा लग रहा है। मार्बल पीओपी का इसमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग किया गया है। और देखा जाए तो इसमें आपको मिल जाते हैं बहुत ही अच्छे अच्छे विंडो, दरवाजे, ये सारा कुछ आपको मिल जाता है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये मकान कितने स्क्वायर फुट में आपको देखने को मिल जाता है। ये बना हुआ मकान आपको 1700 स्क्वायर फुट में बना हुआ मकान है, जो कि ये मकान आपको कार्नर का है। जी हाँ, ये बना हुआ मकान जो है कार्नर का है। और मैं आपको इनके कमरों की चौड़ाई भी बता देते हैं। अगर दोस्तों आपको चौड़ाई की हम जानकारी देंगे तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं आपको साल्ट कट की जानकारी दे देता हूँ। यहाँ से 600 स्क्वायर फुट में पूरा ये आपको मिलेगा चार कमरे, और बाकी जो है इसमें कहीं लेटरिन का प्रयोग किया गया है, कहीं बाथरूम का प्रयोग किया गया है। इसी प्रकार ये मकान शिफ्ट किया गया है। बात कर लेते हैं गाड़ी पार्किंग की। तो इस मकान में आप फोर व्हीलर एक गाड़ी खरीद कर सकते हैं। और बात कर लेते हैं टू व्हीलर की, तो आप इसमें दो गाड़ियाँ बहुत ही आसानी से खड़ी कर सकते हैं। बात करते हैं बाथरूम की, तो आपको इसमें दो बाथरूम आपको मिल जाएँगे इस मकान में। किचन की जानकारी तो मैंने दे ही दिया है, तो आपको किचन मिलेगा। एक किचन आपको नीचे मिल जाता है और एक किचन आपको दो मंजिल पे मिल जाता है, इसलिए टोटल इसमें आपको दो किचन मिल जाते हैं। और बात करते हैं फ्रंट साइड में रास्ते की, तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें फ्रंट साइड में रास्ता आपको कैसा देखने को मिल जाता है। इसके जस्ट साइड से आपको एक मिल जाता है प्यारा सा आरसीसी। इस आरसीसी की चौड़ाई लगभग 25 मीटर से काफ़ी अधिक है और आप चाहें तो एक फोर व्हीलर आप रोड पे भी खड़ी कर सकते हैं। जी हाँ, रोड पे भी एक फोर व्हीलर आप खड़ी कर सकते हैं। और हम आपको वाटर लेवल की जानकारी दे देते हैं। अगर आप इसमें समरसेबल या बोरवेल या अन्य चीज़ें इसमें आप करना चाहें तो आप इसमें एक बोरवेल भी करवा सकते हैं, जो कि मैं आपको वाटर लेवल की जानकारी दे देता हूँ। यहाँ का वाटर लेवल आपको मिल जाता है 175 फुट पे। इसके अलावा मार्केट की दूरी हम आपको बता देते हैं। इस मकान से लगभग आपको एक किलोमीटर की दूरी पर चल के आपको प्यारा सा मार्केट भी मिल जाता है और ये मार्केट काफ़ी बहुत ही अच्छा लगता है देखने में और इसमें आप सारा कुछ खरीद भी सकते हैं। काफ़ी बड़ा मार्केट ये लगता है। और हम आपको बता देते हैं कि ये मकान किसके नाम से मिल जाता है, ये भी मैं आपको जानकारी दे देते हैं।
तो ये बना हुआ मकान आपको मिल जाता है लाल मोहम्मद के नाम से। जी हाँ, लाल मोहम्मद इनके बेचने वाले मालिक का नाम है। इनकी कास्ट है ये ओबीसी और मालिक का मैंने आपको नाम बता दिया है। कीमत एक बार फिर से बता देते हैं। ये बना हुआ आपको मकान मिलेगा मात्र तेरह लाख रुपए का। जी हाँ, ये बना हुआ मकान आपको मिल जाता है सिर्फ और सिर्फ तेरह लाख रुपए का। तो अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो इनको बहुत ही अरजेन्ट सेल करना है, इसलिए आपको ये मकान आपको तेरह लाख रुपए का दे देंगे। तो इसका करेक्ट लोकेशन भी हम आपको बता देते हैं कि ये मकान आपको कहाँ पे देखने को मिल जाता है। ज़िले की बात करें तो ज़िला इसका है सुल्तानपुर। जी हाँ, सुल्तानपुर इसका ज़िला है और सुल्तानपुर में आपको मोहल्ला मिलेगा खैराती नगर। जी हाँ, खैराती नगर में आपको ये बना हुआ मकान मिल जाता है। और हम आपको स्टेट की भी जानकारी दे देते हैं। स्टेट इसका है उत्तर प्रदेश। आपको जो इसका स्टेट लग रहा है ज़िला का उत्तर प्रदेश है। तो अगर आप इस लोकेशन को छोड़कर किसी अन्य लोकेशन पे बने हुए मकान को खरीदना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे आपको एक कमेंट बॉक्स मिल जाता है, इसमें आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं कहाँ पे आप मकान को खरीदना चाहते हैं, किस कीमत में आप खरीदना चाहते हैं, उसकी कीमत क्या होना चाहिए, ये सारा कुछ आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं। जो अगली वीडियो आएगी वो आपकी लोकेशन के पास किया जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको मिलते रहें इसी प्रकार के मकानों की जानकारी। तो मालिक का मोबाइल नंबर आप नोट कर सकते हैं। मालिक का मोबाइल नंबर है nine seven two five one शून्य नाइन टू फोर। ये मैंने आपको मालिक का मोबाइल नंबर दे दिया है। ज़्यादा जानकारी के लिए इस मालिक से भी संपर्क कर सकते हैं। और अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मिलते रहें इसी प्रकार के सस्ते से सस्ते मकानों की जानकारी।